So guys welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको जो वैकेंसी की अपडेट लेकर के आया हूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये अपडेट है। तो इसमें इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो है ज़रूर से अप्लाई करें, क्योंकि ऐसी जो अपॉर्चुनिटी है ना बार बार नहीं मिलती। तो यार इसके लिए वैकेंसी के लिए मैं आपको जो अपडेट बताने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट ये अपडेट है। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो के कमेंट में जाकर के आपने अपनी Education Qualification को नहीं डाला है तो ज़रूर से डाल देना। आज हम बात करेंगे Jindal Steel Company की तरफ से जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकाला गया है, यहाँ पे जो है काफ़ी सारे पदों पर आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएंगी। इसमें आपको साइट इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी देखने को मिल जाएंगी, जूनियर इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, सेक्शन इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी देखने को मिल जाएंगी, असिस्टेंट मैनेजर के पदों पर वैकेंसी देखने को मिल जाएंगी। तो ये काफ़ी सारी वैकेंसी की अपडेट निकाली गई हैं, जिसमें बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइस जिन्होंने अभी तक वीडियो को यार लाइक नहीं किया, लाइक जरूर से कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आने वाली फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सकें। और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि ये जो वैकेंसी है बिल्कुल परमानेंट जॉब रोल पर ये जो वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। सैलरी भी आपको बहुत ही तगड़ी और बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है, जो कि यहाँ पे Jindal Steel Company की तरफ से जो वैकेंसी निकली है उसमें आपको बेनिफिट भी काफ़ी सारे मिलते हैं और सैलरी भी बहुत ही तगड़ी आपको देखने को मिल जाती है। तो इसमें जो है फ्रेशर कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं इस वैकेंसी के लिए पूरा वीडियो एंड तक देखें, मैं आपको पूरा समझाने वाला हूं। Then कैसे आपको अप्लाई करना है इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं। यहाँ पे सैलरी आपको पैंतीस हज़ार रुपये तक यहाँ पे देखने को मिलेगी मैक्सिमम। और इसके लिए दोस्तों आपको कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं देना होगा, बिल्कुल फिर फ्री में आप फॉर्म के लिए भर सकते हैं, ठीक है। कैसे फॉर्म को भरना है इसके लिए मैं आपको पूरा वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ फुल डिटेल। तो वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें, एंड तक देखेंगे तो आपको सारा कुछ समझ में आएगा कि आपको कैसे फॉर्म को भरना होगा, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा। साथ ही साथ अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया, जाकर के कर लेना, या फिर हमारे व्हाट्सअप चैनल ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना, ताकि आने वाली अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके और सबसे पहले जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सको, ठीक है। तो गाइस जैसे कि मैं आपको यहाँ पर जो है पूरी डिटेल बताऊंगा, इससे पहले यार देखो आप क्या करते हो कि वीडियो को स्किप करके देखते हो तब अभी आपको कोई समझ में नहीं आती है बात कोई भी, ना ही आप अप्लाई करने का प्रोसेस जान पाते हैं, ना ही आपको ये पता चल पाता है कि कौन सी वैकेंसी के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक देखा करें ताकि आपको पता भी चल जाए कि आपको कौन सी वैकेंसी के लिए अप्लाई करना होगा। चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे पूरा प्रोसेस। जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे Jindal Steel यहाँ पे जो है जेई के पदों पर भी वैकेंसी देखने को मिलेगी। Jindal steel JE recruitment 2024 apply online for fresher candidate के लिए, ठीक है। यहाँ पे वैकेंसी भी आपको देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पे आप जैसे कि देख ही पा रहे होंगे Jindal Steel की तरफ से जो वैकेंसी निकली है इसमें बिल्कुल fresher कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्ट आपकी ज्वाइनिंग होगी, किस रोल पे होगी, ठीक है, इसके बारे में भी मैं आपको आगे जो है वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, पूरी की पूरी डिटेल्स बताऊंगा, कैसे आपको फॉर्म को भरना होगा, इसके प्रोसेस के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को यार एक लाइक जरूर से कर देना। चलिए दोस्तों, नीचे आपको देखने को मिलेंगी इसकी पूरी डिटेल्स, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। तो यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन में आपको पूरी डिटेल्स को बताया गया है कि आपको कैसे आवेदन करना है और कौन कौन से उम्मीदवार यहाँ पे आवेदन कर सकेंगे। यहाँ पे कंपनी के बारे में बताया गया है, नेम ऑफ पोस्ट है, एज लिमिट है, इसकी लास्ट डेट है, इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है। तो सभी डिटेल्स के बारे में यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे। कंपनी के बारे में पूरा ब्यौरा यहाँ पे देख सकते हैं, कंपनी किस बेस पे काम करती है, कैसे काम करती है, ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से। बात कर लेते हैं इसमें पोस्ट नेम के बारे में। तो देखिए यहाँ पे जो है आपको जूनियर इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी निकली है, site engineer, assistant manager, shift में इंजीनियर, ठीक है, एंड काफ़ी सारी पोस्ट पर यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। जिसमें दोस्तों अगर आपने यहाँ पे आईटीआई कर रखा है तो भी एलिजिबल है, डिप्लोमा कर रखा है तो भी एलिजिबल है, आपने जो है यहाँ पे बी बीटेक कर रखा है तो भी आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म सबमिट कर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पे अप्लाई मोड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अप्लाई मोड दे रखा है, जो कि आपको ऑनलाइन के माध्यम से एक आपको गूगल का जो फॉर्म होगा, गूगल के फॉर्म के थ्रू आपको एक फॉर्म सबमिट करना है, ठीक है। कैसे फॉर्म को सबमिट करना है मैं आपको आगे बताऊंगा। इससे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दे रखा है who can apply, कौन कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे आपको मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, इसके लिए एलिजिबल हैं। परमानेंट रोल पे जो आपको वैकेंसी देखने को मिल रही है, ये आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसमें दोस्तों आपकी Education Qualification की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो Education Qualification है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। Education Qualification की अगर बात करें तो आपने जो है यहाँ पे अगर आपने आईटीआई, डिप्लोमा या फिर आपने बी बीटेक कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मिनिमम एज जो रहेगी 18 वर्ष देखने को मिलेगी, मैक्सिमम एज यहाँ पे देख सकते हैं 32 वर्ष आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे इसके Selection Process के बारे में, तो Selection Process जो होगा वो आप देख ही पा रहे होंगे, जहाँ पे आपको जो है असेसमेंट टेस्ट देखने को मिलेगा इंटरव्यू के बेसिस पे, ठीक है, एचआर इंटरव्यू एंड फाइनली फिर आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, इन 4 स्टेप के थ्रू जो है आपको Selection Process जो है वो देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। साथ ही साथ नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फीस के प्रोसेस के बारे में बताया गया है। बेसिकली यहाँ पे आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा, ठीक है, चाहे वो जनरल कैंडिडेट हो या फिर वो S C S T candidate हो, ठीक है, कोई चार्ज आपको नहीं देना होगा। एंड डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की अगर बात करें तो आप जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे आपके पास टेंथ आईटीआई डिप्लोमा का सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट होनी चाहिए, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे मेंशन किया गया Aadhaar card, PAN card, voter ID card या फिर पासपोर्ट वगैरह, ये आपके पास आईडी होनी चाहिए। और इसमें जो Important Dates निकल कर आ रही हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे 24 फरवरी से स्टार्ट हुए हैं, जिसकी लास्ट डेट आपको पंद्रह मार्च 2024 इसकी लास्ट डेट जो है वो आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ इसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड की बात करें तो इसमें बिल्कुल fresher कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस है तो अभी आप इसके लिए जो है अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दोस्तों how to apply की, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ पे जो है पूरा प्रोसेस को बताया गया है कि आपको कैसे फॉर्म को भरना होगा। चलिए मैं आपको इसके जो फॉर्म का प्रोसेस है इसके बारे में पूरी डिटेल से यहाँ पे बता देता हूँ, तो आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आप अप्लाई करना भी जान पाएंगे। तो गाइस ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले तो गूगल पर आना है, ठीक है। और गूगल पर आओगे, गूगल पर आने के बाद यहाँ पे देखिएगा आपको सर्च बार का ऑप्शन, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ऑनलाइन जॉब तक। जैसा कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ऑनलाइन जॉब तक। एंड जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया, सर्च करने के बाद आप देखेंगे कि आपको सबसे पहले जो टैब देखने को मिल रही है W W W dot online job Tak dot online, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। Then जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुल के ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको फर्स्ट टैब पर ही देखने को मिल जाएगा। अगर ये वीडियो दो चार दिनों बाद देख रहे हो तो आपको सर्च बार का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पे सर्च दिस ब्लॉग का ऑप्शन, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Jindal steel JE recruitment 2024। जैसे आप डाल के सर्च करोगे तब भी आपके सामने यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा। एंड then उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है लिंक के ऊपर। जैसे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पूरी डिटेल्स जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। जैसा कि आप मैंने आपको जो बताई थी डिटेल्स, बेसिक डिटेल्स, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब इसके लिए दोस्तों क्या करना होगा, आपको अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे लिंक दे रखा है, गूगल का फॉर्म का लिंक है, इस पर आप क्लिक करके फॉर्म भर सकते हैं। एंड ये जो आपको नोटिफिकेशन का लिंक देखने को मिल रहा है लिंक्डइन के थ्रू, यहाँ पे भी आप देख पाएंगे, ये लिंक मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे क्या है कि एक जिंदल स्टील के एक जो है एचआर रिक्रूटर हैं, इन्होंने इस पोस्ट के लिए मेंशन किया है पाँच दिन पहले हेमंत सिन्हा ने, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे इन्होंने बताया कि एक आपको जो फॉर्म देखने को मिल रहा है ना, ये गूगल का फॉर्म है, ठीक है। इसके थ्रू भी आप यहाँ पे जो फॉर्म है उसके लिए यहाँ पे सबमिट कर सकेंगे। जैसे कि आप इस लिंक पर जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, पूरा यहाँ पे ब्यौरा दे रखा है इसके बारे में। जैसे लिंक पर फॉर्म पर आवेदन के लिए क्लिक करेंगे, आपके सामने फॉर्म खुल के ओपन होगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। अब आपको देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर जॉब दे रखी है, ठीक है। इसकी जो लोकेशन आपको रायगढ़ के अंदर देखने को मिलेगी, तो भाई आपको यहाँ पे रायगढ़ के अंदर ही आपको जो है रिलोकेट होना पड़ेगा, जैसे कि इन्होंने मेंशन किया है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने बताया है कि जहाँ पे भी आपको जो स्टार मार्क दे रखा है उन कॉलम को भरना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप देखिए सबसे पहले आपको ईमेल का ऑप्शन दिख रहा है, तो भाई यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी को डालना है। आपको यहाँ पे एक अपलोड योर रिज्यूम, एक रिज्यूम को यहाँ पे अपलोड करना है। भाई एक रिज्यूम बनवा लीजिएगा किसी भी इंटरनेट कैफे से, या फिर बहुत सारे ऐप आते हैं जिससे आप अपने रिज्यूम को बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जॉब एप्लीकेशन नंबर को आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। आ, तो यहाँ पे जीरो टू प्लांट के अंदर आपको जो वैकेंसी देखने को मिल रही है, ठीक है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसा कि यहाँ पे इन्होंने भी मेंशन किया है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जीरो टू प्लांट है, ठीक है, जॉब कोड, तो यहाँ पे भी आपको जीरो टू प्लांट को सेलेक्ट कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको नेम देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे अपना नाम देना है। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर दे रखा है तो मोबाइल नंबर को दे सकते हो। अगर आपका मम्मी पापा का कोई दूसरा मोबाइल नंबर है तो उसको भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अगर आपका नहीं है तो इसे ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, फॉर्म भी फॉर्म भर जाएगा। यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को मेंशन करना है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन को आपको डालना है, जैसे कि इन्होंने बता रखा है आपका अंडर मैट्रिक है, मैट्रिकुलेशन है, इंटरमीडिएट है, आईटीआई है, डिप्लोमा है, बीईए, बीटेक, बीएससी जो भी हो कर रखा हो कोर्स आपने, उसको सेलेक्ट यहाँ पे कर दीजिएगा, ठीक है। तो अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो यहाँ पे आईटीआई को सेलेक्ट करेंगे। अब आपने कौन सी ब्रांच से अंदर या फिर आपने आईटीआई कौन सी ट्रेड के अंदर कर रखा है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। बहुत सारी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी ट्रेड ब्रांच, तो आप सेलेक्ट यहाँ पे कर दीजिएगा जो भी आपने ब्रांच से कर रखा हो। और या आपने यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग आपकी कौन सी है उसको यहाँ पे मेंशन करना है। स्टडी मोड आपका क्या था, फुल टाइम था या पार्ट टाइम था, उसको आप यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर दिएगा। एंड यहाँ पे जो आपकी एज, आपकी एज को आपको बताना है कि आपकी एज यहाँ पे कितनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा फ्रेशर हैं या फिर आप एक्सपीरियंस होल्डर कैंडिडेट हैं, तो उसके लिए यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो फ्रेशर पे ही आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका डाटा जो है कंपनी के पास पहुंच जाएगा। वहां पे आपको पूरी डिटेल्स को सूचित किया जाएगा आपके मेल के थ्रू। तो भाई आपको मेल आईडी ऐसी डालनी है जो कि आपको मेल आईडी आपको ध्यान में रहे, ठीक है। ऐसी आईडी नहीं डालिए जो आपकी चल नहीं रही हो या फिर उस पर मैसेज वगैरह ना भी पहुँच पाए। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फुल नोटिफिकेशन है, यहाँ पे इन्होंने बता रखा है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कैसे कैसे फॉर्म को भरना है और कैसे फॉर्म को सबमिट करना है। कोई दिक्कत हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ लेना और कमेंट में अपनी योग्यता को डालना बिल्कुल भी मत भूलना। मैं जितने भी आप कमेंट करते हो मैं सभी के कमेंट के रिप्लाई देने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते रहता हूँ। तो मिलेंगे जल्दी नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तों।